हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपना नेक्स्ट लेसन रीड करेंगे। लेसन है हमारा shelter for everyone, lesson number seven. Shelter मतलब होता है रहने की जगह, यानी एवरीवन, हम आ, सभी जो हैं वो कहीं ना कहीं रहते ही हैं। तो क्या हमारे पास रहने की सभी के पास जो जगह है वो सबके पास एक जैसी होती है, या फिर अलग अलग एरिया में हमारे जो दे हमारा जो देश है या अर्थ जो है उस पर अलग अलग हिस्सों में अलग अलग तरह का जो मौसम है वो पाया जाता है। एनवायरमेंटल कंडीशंस अलग अलग होती है, एटमॉस्फेरिक कंडीशन अलग अलग होती है। तो क्या वहाँ पर सभी एक जैसे घर बना के रहते हैं, यानी जैसे घर हमारे पास है ऐसे ही घर रहते हैं सभी के पास? तो इस बारे में ही हम इस लेसन में पढ़ेंगे। ए शेल्टर प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट होता है बचाना, किसी चीज़ से सुरक्षा देना। A shelter protect us from heat, heat मतलब गर्मी, कोल्ड सर्दी, रेन बारिश, स्नो, विंड एंड थीव्स। तो एक शेल्टर जो होता है, हमारे पास रहने की जो जगह है वो हमें किस किस चीज़ से बचा लेती है? गर्मी, सर्दी, बारिश, बर्फ़, तेज़ तेज़ हवाएं यानी कि आंधी तूफान और चोर, इन सब चीज़ों से हमें प्रोटेक्शन मिलता है। यानी चाहे मौसम कोई भी हो, हम अपने घर में अपने रहने की जगह पर आसान इन सब चीज़ों को से बचते हुए आराम से रहते हैं। तो ये जो शेल्टर होता है, किसी के पास जैसी भी रहने की जगह है वो हमें इन सब चीज़ों से बचा लेती है। इट कीप अस सेफ, ये हमें सेफ रखता है, हमें सुरक्षित रखता है from all sorts of danger, सभी प्रकार के खतरों से। अब आप सोचो, आप कहीं बाहर रोड पे तो नहीं सो सकते, रोड पे कोई गाड़ी आ जाए, कोई जंगली जानवर आ जाए, कुछ भी आ जाए, तो ये इस तरीके के खतरे हमेशा हमारे ऊपर बने रहते हैं। लेकिन अगर हम घर में हैं, हमारे पास कोई ठिकाना है रहने का, एक सुरक्षित एक सेफ जगह है हमारे पास, तो हमें इन सब खतरों से जो है सुरक्षा मिल जाती है, हम बच जाते हैं इन सब चीज़ों से। Our house is our shelter, तो हमारे पास हमारा जो शेल्टर क्या है, हमारा घर। We live in a house, हम अपने घर में रहते हैं, विद our family, अपने परिवार के साथ। इट गिव्स अस कंफर्ट, अपने घर में हमें आराम मिलता है, यानी आप कहीं भी बाहर चले जाओ लेकिन घर में आके आपको बहुत ही अच्छा लगता है, तो घर से हमें आराम मिलता है। टू लिव पीसफुली, शांतिपूर्वक रहने के लिए, एंड हैप्पीली, और खुशी से रहने के लिए। तो जो घर है वो हमें आराम देता है, वहाँ पर हम शांतिपूर्वक और खुशी से रहते हैं। People build different types of houses, जो लोग हैं वो अलग अलग तरीके के घर बनाते हैं, depending on the following factors. लेकिन घर बनाना भी कुछ फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। हमारे पास सबके पास एक जैसे घर नहीं है, क्योंकि उसके लिए कुछ फैक्टर्स हैं वो काम करते हैं। सबसे पहला location and climate of place, हम जिस जगह पर घर बनाने जा रहे हैं उस जगह की लोकेशन कैसी है, यानी वो एरिया कैसा है, और उस जगह का क्लाइमेट मतलब मौसम कैसा रहता है, जलवायु कैसी है वहाँ की, वहाँ पर क्या हमेशा गर्मी रहती है, क्या बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है, या फिर सारा साल बारिश आती रहती है। तो ये होती है क्लाइमेटिक कंडीशंस। तो इनको देखते हुए हमें उनके हिसाब से जो है अपना घर जो है वो बनाना होता है।
दूसरा है बिल्डिंग मटेरियल अवेलेबल। जहाँ पर हम घर बनाने जा रहे हैं वहाँ पर घर बनाने के लिए जो आवश्यक सामान है, जो सामान घर बनाने में लगेगा, वो मटेरियल वहाँ पर कितना अवेलेबल है, क्या हमें वो सब चीज़ें वहीं से मिल जाएंगी या कहीं और से लानी पड़ेंगी, इस बात पर भी डिपेंड करता है। थर्ड जो फैक्टर है वो है बजट और इकोनॉमिक स्टेटस, यानी जो व्यक्ति घर बनाने जा रहा है उसके पास बजट मतलब पैसे कितने हैं, उसका इकोनॉमिक स्टेटस यानी उसकी आर्थिक जो जो स्थिति है वो कैसी है, यानी वो कितना कमाता है, उसके पास कितने पैसे हैं, उसी हिसाब से जो है घर का निर्माण किया जाता है, घर बनाया जाता है। हाउस इन डिफरेंट प्लेसेस, तो अलग अलग जगह पर अलग अलग तरीके के घर बनाए जाते हैं। डिफरेंट डिफरेंट प्लेस पर हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हाउस जो हैं वो देखते हैं। We find that house in different place differ in structure and the material use to build them. We find that हम जा हम देखते हैं कि डिफरेंट प्लेसेस अलग अलग जगह पर जो घर होते हैं उनकी जो स्ट्रक्चर होती है, जो बनावट होती है वो अलग अलग होती है। एंड द मटेरियल, और उनको बनाने में जो मटेरियल यूज हुआ है, जो सामान यूज हुआ है वो भी अलग अलग होता है। The structure and the choice of construction material depend on the following factor, यानी घर की स्ट्रक्चर कैसी होगी, घर की बनावट कैसी होगी और उसमें कौन सा मटेरियल यूज होगा, चॉइस ऑफ कंस्ट्रक्शन मटेरियल यानी किस तरीके का मटेरियल यूज किया जाएगा, ये भी कुछ फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। तो वो फैक्टर्स कौन कौन से हैं? क्लाइमेटिक कंडीशन, सबसे पहले तो यही कि मौसम, कि जहाँ पर हम घर बना रहे हैं वहाँ का मौसम कैसा है। भाई कहीं पर बाढ़ आ रही है तो वहाँ पर हम ऐसे पक्के घर नहीं बना, वहाँ पर हम उसी हिसाब से घर बनाएंगे। या फिर कहीं पर रोज़ रोज़ तूफान आते हैं, रोज़ रोज़ भूकंप आता है तो वहाँ पर भी हम ऐसे पक्के वाले घर नहीं बना सकते जैसे हम अपने यहाँ पर बनाते हैं, क्योंकि भूकंप आएगा तो वो घर फिर गिर जाएंगे, इससे बहुत ज़्यादा लॉस भी होगा और रोज़ रोज़ ऐसे घर बनाए भी नहीं जा सकते वहाँ पर, तो इससे लाइफ और प्रॉपर्टी का काफ़ी लॉस हो जाता है। तो क्लाइमेटिक कंडीशंस को देखते हुए घर बनाए जाते हैं। फिर वही अवेलेबिलिटी ऑफ कंस्ट्रक्शन मटेरियल, कि हम घर बना रहे हैं तो वहाँ पर उसमें यूज होने वाला सामान मिलता है या नहीं मिलता है। इंडिविजुअल या फिर वहाँ उस जगह पर जो भी सामान मिल रहा है वो हम उसी से अपना घर बनाएंगे। Individual choice of family, culture of the society, इसके अलावा हमारी जो फैमिली है उसकी चॉइस क्या है, वो कैसा घर बना पसंद करेंगे, कैसे घर में रहना पसंद करेंगे, या फिर वहाँ पर जो सोसाइटी है वहाँ पर जो कल्चर है वो किस तरीके की है। अवेलेबल रिसोर्सेज, इसके अलावा घर बनाने के लिए हमारे पास पैसा कितना है, हमारे पास आइडियाज़ हैं कि नहीं, या फिर लेबर काम करने वाले हैं कि नहीं, हम काम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, लेबर मिलेगी कि नहीं मिलेगी, घर में घर बनाने में जो आदमी काम करेंगे वो वहाँ पर हैं कि नहीं। तो इस तरीके से अवेलेबल रिसोर्सेज पर भी घर का जो कंस्ट्रक्शन है वो निर्भर करता है, डिपेंड करता है। तो सबसे पहले हम पहले फैक्टर के बारे में बात कर लेते हैं, लोकेशन एंड क्लाइमेट, कि लोकेशन और किसी जगह का क्लाइमेट क्या रोल प्ले करता है हाउस कंस्ट्रक्शन में। Location and climate of a place greatly influence the structure and design of the house there. तो किसी जगह की लोकेशन और उसका जो मौसम है, जो क्लाइमेट है, वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट डालता है वहाँ पर बनने वाले घरों के डिज़ाइन पर और उनकी बनावट पर। In hot places hot places मतलब जहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है house usually have thick walls वहाँ पर जो घर बनाए जाते हैं, उनकी जो दीवारें होती है, वो काफ़ी मोटी बनाई जाती है। हाई सीलिंग छत जो होती है, वो ऊँची बनाई जाती है। एंड फ्लैट रूफ्स और छत की जो जो छतें होती है, वो बिल्कुल फ्लैट बनाई जाती है, समतल बनाई जाती है। High ceiling and thick walls keep the house cold तो उनकी जो थिक वाल्स होती है, जो मोटी जो दीवारें होती हैं और जो ऊँची ऊँची जो छतें होती हैं, इससे घर जो है वो ठंडा रहता है। तो ठंडक लेने के लिए इस तरीके का डिज़ाइन, इस तरीके की स्ट्रक्चर जो है घरों की बनाई जाती है। Some people sleep on the roofs at the night और कुछ लोग जब घर में बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती गर्मी के दिनों में तो कुछ लोग छत पर भी सोते हैं ऐसे घरों में, ऐसी जगह पर जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गर्मी पड़ती है। दूसरा, इन कोल्ड प्लेसेस जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड होती है, जैसे कि हिल्स हैं, माउंटेन है, वहाँ पर बर्फ़ पड़ती है, वहाँ पर ठंडा मौसम रहता है। Houses are made of wood, वहाँ पर घर जो बनाए जाते हैं वो लकड़ी के बनाए जाते हैं। विद स्लोपिंग रूफ्स, और रूफ्स जो होती है वो स्लोपिंग बनाई जाती है, ऐसे रू स्लोपिंग बनाई जाती है ताकि बर्फ़ जहाँ पर यहाँ पर गिरे, क्योंकि ठंडा मौसम होता है, बर्फ़ गिरेगी तो बर्फ़ जो पिघल करके फिसल करके आसानी से नीचे आ जाएगी, पानी इकट्ठा नहीं होगा छत के ऊपर। तो इस तरीके से जहाँ पर बर्फीली जो जगह है, जहाँ पर बर्फ़ गिरती है, वहाँ पर स्लोपिंग रूफ्स बनाई जाती हैं। This is so because these places receive heavy rainfall, क्योंकि यहाँ पर हैवी रेनफॉल होता है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है, एंड स्नोफॉल और बर्फ़ गिरती है। And sloping roof allow rain water and snow to slide sorry to slide down easily. तो जो स्लोपिंग रूफ्स होती है, जैसा कि मैंने बताया कि जैसे यहाँ पर बारिश आएगी या बर्फ़ गिरेगी तो वो स्लोपिंग रूफ्स हैं तो वो आसानी से फिसल करके नीचे गिर जाएगी, छत पर पानी इकट्ठा नहीं होगा। Thus the house do not become cold and damp, और स्लोपिंग रूफ की हेल्प से घर जो है वो ठंडे भी नहीं होंगे, डैम और पानी में डूबेंगे भी नहीं। Some houses have fire places to keep them warm, कुछ घरों में आग जलाने के लिए भी स्पेशल जगह बनाई जाती है ताकि उनको गर्म रखा जा सके। In the Arctic region where the land is always covered with snow, इसके अलावा आर्कटिक रीजन में जहाँ पर हमेशा सारा साल भर बर्फ़ गिरती है, द एस्किमो, वहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं उनको क्या बोलते हैं, एस्किमोज, यानी बर्फीली जगह पर जो लोग रहते हैं आर्कटिक रीजन में उनको बोलते हैं Eskimos. Build house of snow, तो वो वहाँ पर बर्फ़ से ही घर बना लेते हैं। ऐसे बर्फ़ से बनाए जाने वाले घरों को बोलते हैं इग्लूज, यानी स्नो हाउस होता है igloo. The wall and floor are covered with furs and animal skin, तो घर की जो दीवारें होती है और घर का जो फर्श होता है उसके ऊपर एनिमल्स यानी जानवरों की जो खाल होती है उससे और उनके जो फर्श होते हैं, उनके जो पर होते हैं वो बिछाकर जो उसका फ्लोर बनाया जाता है ताकि हाउस जो है वो गर्म रहे।
In rainy and flood prone area rainy मतलब जहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है फ्लड मतलब जहाँ पर बहुत सारी बाढ़ आती है, बहुत जल्दी जल्दी बाढ़ आ जाती है। ग्राउंड बिकम मार्सी वहाँ पर जो ग्राउंड होता है वो बहुत ही कीचड़ वाला होता है, दलदला होता है, क्योंकि बारिश आती है, बाढ़ आती है, पानी भरा ही रहता है तो वहाँ पर बहुत सारा कीचड़ हो जाता है। So people build their shelter on poles तो वहाँ पर जो घर बनाते हैं लोग, वो पोल्स के ऊपर बनाते हैं, यानी इस तरीके से पोल्स खड़े कर लेते हैं और इसके ऊपर घर बनाते हैं वो अपना रहने का। Such houses are made of wood are called silt stilt house तो ऐसे हाउसेज को हम बोलते हैं स्टिल्ट हाउस यानी जो पोल्स के ऊपर घर बनाए, ज़मीन से ऊँचा उठा के वो अपना घर बनाते हैं और ज़मीन से ऊँचा भी कैसे उठाते हैं? पोल्स की हेल्प से। तो ऐसे हाउसेज को बोलते हैं stilt house. A stilt house is made few feet above the ground. Stilt house जो है वो ग्राउंड से कुछ फीट ऊपर उठ के बनाया जाता है so it keep the people safe from flood ताकि बारिश का जब, बाढ़ का जब पानी आए तो वो इसके नीचे नीचे से पास हो जाए और ऊपर हाउस और हाउस में रहने वाले लोग जो है वो सेफ़ रहें। पानी से भी इंसेक्ट से भी और स्नेक्स क्योंकि बाढ़ जब आती है तो उसके साथ बहुत सारे कीड़े, मकोड़े, सांप वगैरह बह करके आ जाते हैं तो इससे उन लोगों को प्रोटेक्शन मिल जाता है। The roof is sloping to let the rain water slide down easily और रूफ जो होती है वो भी इनकी स्लोपिंग होती है, यानी कि इसी तरीके की बनाई जाती है ताकि पानी जो है वो बह करके नीचे आ जाए। तो इस वीडियो में इतना ही, बचा हुआ लेसन हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you for watching.